नमस्कार साथियों, दोस्तों स्वागत है मेरे YouTube channel Dinesh Rajvanse पर। मित्रों आज फिर मैं लेकर हाजिर हूं आपके लिए जो आपका हमारा पर्यावरण श्रृंखला चल रही थी उच्च प्राथमिक स्तरीय बुक से। दोस्तों छः सात आठ की किताब है जो ये दोस्तों पर्यावरण के लिए यूपी टेट जो ईवीएस कहलाता है पर्यावरण अध्ययन, उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसके हमने दो अध्याय दो पार्ट पर्यावरण को जानें और हमारे प्राकृतिक संसाधन इनके बारे में बात कर लिए थे। तो आज देखेंगे तृतीय अध्याय अपशिष्ट एवं उसका निस्तारण। दोस्तों जो कचरा होता है, अवशिष्ट या अपशेष बचते हुए हैं, उनका निस्तारण कैसे करेंगे और कचरा कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों ये पर्यावरण की वर्तमान बहुत ही महत्वपूर्ण समस्या है और इसका निस्तारण करना बहुत ही आवश्यक। तो दोस्तों इसका आज हम अध्ययन करेंगे। जो दोस्तों ये श्रृंखला है ये पूरा तेरह पार्ट तक जाएगी, बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। आपके लिए पीडीएफ भी प्रोवाइड की जा रही है, चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाती है, तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, तो आपका किताब भी पूरा तैयार हो जाएगी। चलिएगा दोस्तों, तो बात करते हैं पाठ तीन की। दोस्तों अध्याय तीन में ये दिया गया है हेडिंग अपशिष्ट एवं उसका निस्तारण। तो देखते हैं जो मानव है, मानव एवं अन्य जीवों के दैनिक क्रियाकलापों के फलस्वरूप निकलने वाली अनुपयोगी एवं अपशिष्ट पदार्थ कहलाते हैं। जो अनुपयोगी पदार्थ हैं वो क्या कहलाते हैं? अवशिष्ट या अपशिष्ट पदार्थ, जो अवशेष के रूप में बचता है। जैसे सब्जी बनाई तो सब्जी के छिलके बचते हैं, तो दोस्तों वो अपशिष्ट है। क्लियर दोस्तों? इस प्रकार आगे देखते हैं, इस प्रकार अपशिष्ट वे पदार्थ एवं वस्तु होते हैं जिनकी हमें आवश्यकता नहीं होती, जिनको हम फेंक देते हैं। साधारण बोलचाल की भाषा में कहें तो हम इसे कचरा कह सकते हैं। घर, ऑफिस, कारखाने, अस्पताल, यातायात के साधनों, खेत खलिहानों, परमाणु केंद्रों तथा तरह तरह के अपशिष्ट निकलते हैं इन सभी जगहों से। क्लियर दोस्तों? ये पदार्थ कैसे हो सकते हैं? ठोस, द्रव और गैस तीनों रूपों में हो सकते हैं। तो याद रखिएगा, कचरा आपका ठोस, द्रव, गैस और तीनों रूपों में हो सकता है। इन अपशिष्ट पदार्थों को प्रायः भूमि, जल स्रोतों अथवा वायु में विसर्जित कर दिया जाता है। ये आपका जो कचरा निकला है उसको या तो आप भूमि में फेंक देंगे या नदी में फेंकते हैं या वायु में विसर्जित। जैसे अगर चिमनी है, जो आपका अंगीठी है, तो वो धुआं निकलता है तो वायु में पहुंचता है। और दोस्तों जो जल प्रदूषित होता है तो वो डायरेक्ट नदियों में फेंक दिया जाता है, रासायनिक कचरा या द्रव कचरा होता है जो, समझ गए होंगे। तो मित्रों कचरे के प्रकार आप देखते हैं, ये तीन प्रकार में देखा गया है। पहला देखते हैं ठोस। ठोस अपशिष्ट क्या है? सब्जी एवं फलों के छिलके, टूटे फूटे बर्तन, कांच, प्लास्टिक, लोहे के अनुपयोगी सामान, घर कारखानों से निकलने वाली राख, खेत खलिहान से निकलने वाले विभिन्न प्रकार के फसलों के डंठल, भूसी, ठोस अपशिष्ट के उदाहरण हैं। किसके उदाहरण है दोस्तों? ठोस जो कचरा होता है वो ठोस अपशिष्ट इतनी सारी जगहों से निकलता है, चाहे वो आपका घर से निकला हुआ कांच का बर्तन टूट गया हो वो हो, या सब्जी के छिलके हों दोस्तों, ये आपका ठोस अपशिष्ट के उदाहरण हैं।
ठोस अपशिष्ट भी दोस्तों कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। पहला, एक वे जो सड़ गल जाते हैं, जैसे फल एवं सब्जी के छिलके, खराब भोजन, मनुष्य और जंतुओं का मल। ये दोस्तों ठोस अपशिष्ट है, ये आपका रिसाइकेबल है, ये आपका सड़ जाएगा और गल जाएगा। क्लियर? इस तरह इसे क्या कह सकते हैं? जैविक कचरा भी कह सकते हैं। तो याद रखिए ये क्वेश्चन बन गया आपका, जैविक कचरा किसे कह सकते हैं? तो आपका जो मनुष्य का मल है, जंतुओं का मल है, सब्जी के छिलके हैं, ये दोस्तों जैविक कचरे के अंतर्गत आते हैं। दूसरे प्रकार के अपशिष्ट वे पदार्थ जो स्वयं नष्ट नहीं होते हैं और पर्यावरण के किसी न किसी रूप में बने रहते हैं। जो इकोसिस्टम है उसमें आपका कहीं ना कहीं वो आपका कचरा जो दूसरे प्रकार का है वो बना रहता है। ये कचरे निकलते कहाँ से हैं? कारखानों से निकला कचरा, रासायनिक कचरा या पॉलीथीन या प्लास्टिक, धातु के टुकड़े, ये दोस्तों दूसरे प्रकार का है। और पहले प्रकार का कैसा था? जो आपका रिसाइकिल हो जाता था, जैविक कचरा जो दोस्तों सड़ गल जाता था, ये ऐसा कचरा है दूसरे प्रकार का जो सड़ता गलता नहीं है। तो इनका डिफाइन कर लीजिए ध्यान से, कौन सा कचरा गल जाएगा या रिसाइकिल हो जाएगा और कौन सा नहीं होगा। दोस्तों अगली लाइन है, सड़ने गलने वाले तथा ना गलने वाले कचरे को गीले एवं सूखे कचरे के रूप में बांटा जा सकता है। और आप लोग देख भी रहे होंगे स्टेशन या कहीं भी पहुंच जाइए सार्वजनिक स्थल पर, तो वहां पर दो डिब्बे रखे रहते हैं, दो कलर के कूड़ेदान। तो दोस्तों उनका क्वेश्चन बन सकता है। तो यहाँ देखिए इस पैराग्राफ को, साग सब्जी एवं फल का छिलका या जीवों का मलमूत्र गीले कचड़े के कुछ सामान्य उदाहरण है। ये दोस्तों साग सब्जी के छिलके हों या जीवों का मलमूत्र हो, ये दोस्तों गीले कचड़े का उदाहरण। कांच, सिरेमिक, प्लास्टिक, धातु के टुकड़े, पॉलीथीन आदि ये किसके उदाहरण है? सूखे कचड़े के उदाहरण है। क्लियर दोस्तों, ये तय कर लीजिए, ये सूखा कचरा अलग कीजिए और गीला कचरा अलग कीजिए। तो दोस्तों इस बॉक्स में भरना है आपको, तो भर लीजिएगा। जैसे सब्जी का छिलका है तो गीले कचड़े में आएगा, केले का छिलका होगा तो भी गीले कचरे में आएगा। दोस्तों इसमें समय नहीं गंवाते, आप देख करके करिएगा। चलिएगा आगे पेज पर हम चलते हैं। अब दोस्तों हमने ठोस कचरा देख लिया था, अब बारी बारी आ गई है द्रव कचड़े की। द्रव जो अपशिष्ट होगा, नालियों और सीवर का गंदा पानी, उर्वरक, चमड़ा शोधन, विद्युत उत्पादन केंद्र, उद्योगों से निकलने वाला गंदा एवं विषैला जल द्रव अपशिष्ट के उदाहरण है दोस्तों। क्लियर? आइए निम्न बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। अब पहला बिंदु है फैक्ट्रियों, कारखानों, चिमनियों से क्या निकलता है? तो धुआं निकलता है। वह किस रंग का होता है? काले रंग का होता है। ऊपर जाकर वहाँ कहाँ मिल जाता है? ये वायुमंडल में मिलता है। आगे दोस्तों बात करेंगे गैसीय अपशिष्ट की। ये बिंदु जो हैं गैसीय अपशिष्ट के हैं। देखिएगा, गैसीय अपशिष्ट लकड़ी एवं कोयले के जलने से निकलने वाला धुआं, कारखानों की चिमनियों से निकलने वाला धुआं, परिवहन साधनों से निकलने वाला धुआं, कूड़ा करकट एवं मरे जीवों के सड़ने से निकलने वाली गैसों की दुर्गंध आदि गैसीय अपशिष्ट के उदाहरण है दोस्तों। इसी प्रकार चूल्हे, अंगीठी, सिगरेट, बीड़ी आदि से निकल निकलता धुआं, धुएं में कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन के ऑक्साइड के अतिरिक्त कुछ हानिकारक गैसें, ठोस कणी पदार्थ पाए जाते हैं। यह गैसीय अपशिष्ट का मुख्य उदाहरण है। तो मित्रों ये आपके तीनों ठोस, द्रव और गैस के रूप में जो अपशिष्ट पाए जाते हैं उनके नाम आ चुके हैं। तो विकल्प कभी भी कैसे भी बन सकते हैं, तो ध्यान से पढ़ के इन्हें नोट करते जाइएगा।
अगला दोस्तों, अपशिष्ट पदार्थों के स्रोत ये कई हैं। घर ऑफिस, घर, घर होगा, ऑफिस होगा, उससे निकलने वाला कचरा हो सकता है। और दूसरा पॉइंट है कृषि, चिकित्सा, औद्योगिक क्षेत्रों से निकल सकता है कचरा, और प्राकृतिक घटनाओं और युद्ध से निकलने वाले कचरे भी हो सकते हैं। क्लियर दोस्तों। अगला, अगला पैराग्राफ देखिए, घर एवं ऑफिस, ऑफिस से निकलने वाले कचरे के अंतर्गत रसोई घर का कचरा जैसे फल सब्जियों के छिलके, खराब हुआ भोजन, घरेलू कार्यों जैसे नहाने, कपड़ा धोने से निकलने वाला गंदा जल, शौचालय का मलमूत्र, पशु प, पालतू पशु का मलमूत्र, पॉलीथीन, कांच, प्लास्टिक, टूटे सामान, पुराने समाचार पत्र, मैगजीन, पुरानी फाइलें, खराब दवाएँ, बेकार हो चुके उपकरण, फर्नीचर, वाहन आदि। इस तरह के सभी इस, इस तरह का कचरा कार्यालयों से भी निकलता है। मित्रों, आप पहचान सकते हैं कि कचरा कौन कहाँ से निकला है, तो इसको ज़्यादा समय ना दीजिएगा, पढ़ लीजिए एक बार फिर भी। दोस्तों अगली बात करते हैं हम ई कचरे की। ई कचरा भी आप पहचान सकते हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक कचरा कह सकते हैं। घर, ऑफिस या से निकलने वाला ई कचरा इलेक्ट्रॉनिक कचरा कहलाता है। इसके अंतर्गत दोस्तों खराब कंप्यूटर, मोबाइल फ़ोन, सीडी, बैटरियाँ, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन जैसे आते हैं। पहचान गए होंगे ये सभी। अगला पैराग्राफ है दोस्तों, औद्योगिक क्षेत्रों से निकलने वाले कचरे के अंतर्गत सभी तरह की फैक्ट्रियाँ एवं मिल जैसे जैसे आपका स्लाटर हाउस मीन्स जैसे कसाई घर कहते हैं, शराब की भट्टियाँ, टेक्सटाइल, पेपर, स्टील मिल्स से निकलने वाले ठोस एवं तरल कचरा आता है। दोस्तों thermal power plant, nuclear plant से निकलने वाली राख, धुआँ, गर्म पानी, रेडियोधर्मी पदार्थ सभी औद्योगिक कचरे के रूप में होते हैं। दोस्तों पुरानी इमारतों और भवनों के ढहने, गिरने या इमारतों के निर्माण में निकली सामग्री जैसे पत्थर, ईंट, सीमेंट, बालू आदि औद्योगिक कचरे भी कहलाते हैं। धातुओं के निष्कर्षण में ठोस और तरल कचरा निकलता है दोस्तों। क्लियर। अब देखते हैं कृषि से क्षेत्र से। कृषि के क्षेत्र से जैविक अजैविक अपशिष्ट जैसे सूखी पत्तियाँ, डालियाँ, भूसी, उर्वरक, कीटनाशक निकलते हैं। यातायात के समस्त साधन गैसीय अपशिष्ट का मुख्य स्रोत हैं। जो दोस्तों यातायात है उसका मेन प्रदूषण है या अपशिष्ट निकलता है वो गैसीय होता है। वाहनों से निकलने वाला धुआँ गैसीय अपशिष्ट है जो वायु प्रदूषण का महत्वपूर्ण कारण या मुख्य कारण बनता है। चिकित्सा भी से भी आप समझ सकते हैं, जैसे पट्टी, बैंडेड, खराब दवाएँ, उपचार प्रयुक्त की गई रुई, सिरिंज आदि बहुत ही हानिकारक हैं। ये दोस्तों अपशिष्ट के रूप में एकत्र हुआ है। यह कचरा अनेक तरह के संक्रमण का कारण बनता है। दोस्तों चिकित्सीय जो अपशिष्ट निकलता है वो किसी भी संक्रमण का दोस्तों कारण बन सकता है, तो याद रखिएगा इस पॉइंट को। अगला है दोस्तों प्राकृतिक घटनाएँ जैसे बाढ़, तूफान, ज्वालामुखी, चक्रवात आदि के बाद अपशिष्ट के रूप में मलबा, लावा, राख आदि निकलता है जो वातावरण में एकत्रित हो जाता है, वो भी दोस्तों अपशिष्ट माना गया है।
क्लियर? चलिएगा अब चलते हैं, ये बॉक्स समझ लीजिए। अपशिष्ट संग्रह का प्रभाव दोस्तों, अगर दोस्तों अपशिष्ट अगर कहीं संग्रह हो जाए या जो कचरा है कहीं स्टोर होता रहे, उसका दोस्तों क्या इफेक्ट होगा मानव पर, ऐसे कुछ घटनाएँ हैं विश्व स्तर पर हुई हैं, उसको दोस्तों देखिएगा। देखिए दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल की यूनियन कार्बाइड पेस्टिसाइड फैक्ट्री से मेथिल आइसोसाइनेट गैस रिसाव हुई थी। कौन सी फैक्ट्री से दोस्तों? Union Carbide pesticide factory, methyl isocyanate gas, जिसे मिक गैस के नाम से भी जानते हैं, एम आई सी, याद रखिएगा। गैस के रिसाव से इस गैस ने शहर के लाखों लोगों को प्रभावित किया था, हजारों लोगों की मृत्यु हो गई थी दोस्तों। अन्य लोग जीवन काल के लिए अनेक बीमारी जैसे कैंसर, सांस फूलना, सिर दर्द, अंगों का सुन्न हो जाना ग्रसित हो गए थे इन बीमारियों से। इस घटना को भोपाल, भोपाल गैस त्रासदी के नाम से जानते हैं। इस घटना के बाद भी फैक्ट्री से कचड़े के रूप में घातक रसायन निकले, जिसने आसपास के क्षेत्रों या मिट्टी को, जल को प्रभावित किया। आज भी इन अपशिष्टों का दुष्प्रभाव वहाँ की आने वाली पीढ़ियों में देखा जाता है। तो याद रखिएगा भोपाल गैस कांड दोस्तों कई बार यूपी टेट में क्वेश्चन बन गया है इससे। तो याद रखिए दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। किस फैक्ट्री से? यूनियन कार्बाइड पेस्टिसाइड फैक्ट्री से। गैस कौन सी थी? Methyl isocyanate. क्लियर? चलिएगा अगला घटना देखते हैं दोस्तों। अगली है आपका कृषि से है। फसलों को नुकसान पहुंचाने वाले कीटों को नष्ट करने के लिए कीटनाशकों जैसे डीडीटी का प्रयोग किया जाता है। इसके इस्तेमाल से फसलों का उत्पादन उन्नत तो हो जाता है दोस्तों, लेकिन यह रसायन कीटों के साथ साथ मानव एवं अन्य जंतुओं के लिए अत्यंत हानिकारक हैं। यह कीटनाशक लंबे समय तक मिट्टी में उपस्थित रहता है एवं नष्ट नहीं होता है। इस कारण कई देशों ने इसके इस्तेमाल पर रोक रोक लगा दी है। किस पर दोस्तों? डीडीटी का प्रयोग कृषि में जो कीट लगते हैं उनके नष्ट करने के लिए उनके लिए प्रयोग किया जाता है डीडीटी। क्या है दोस्तों? एस्बेस्टॉस एक रेशेदार सिलिकेट रसायन है। एस्बेस्टॉस चादर का प्रयोग छतों और दरवाजों के निर्माण के लिए किया जाता है। अपशिष्ट के रूप में फेंका गया यह रेशेदार पदार्थ हमारे शरीर के अंदर पहुंचकर फेफड़ों को नुकसान पहुंचाता है। यह दोस्तों एस्बेस्टोसिस नामक बीमारी का कारण होता है, जिसमें श्वसन प्रभावित होता है। याद रखिएगा एस्बेस्टॉस क्या है। अगला पारा दोस्तों, ये देखिएगा जापान का मीनामाता रोग आपका एससीईआरटी बुक में। पारा एक भारी धातु है जो दोस्तों सामान्य तापमान पर तरल अवस्था में रहता है। यह आसानी से बाष्पीकृत हो जाता है। वातावरण में घुलने के बाद पारा लंबे समय तक वहीं बना रहता है। यह वायु, जल और भूमि के माध्यम से जीव जंतुओं, मनुष्यों के शरीर में पहुंचकर प्राणघातक हो जाता है। यह जीवों के तंत्रिका तंत्र, पाचन तंत्र, फेफड़ों और गुर्दों को नुकसान पहुंचाता है। सन 1950 में दोस्तों जापान की एक रासायनिक फैक्ट्री जिसका नाम था फैक्ट्री का सिस्को, ने मीनामाता नामक खाड़ी में पारे मीन्स मरकरी को अपशिष्ट के रूप में फेंक दिया था दोस्तों। कहाँ? जापान देश में 1950 में एक मीनामाता नामक खाड़ी में जो सिस्को फैक्ट्री है उसने दोस्तों मरकरी या पारे को फेंक दिया था। यह दोस्तों खाड़ी में पाई जाने वाली मछलियों को खाए जाने से वहाँ के लोग, जो खाड़ी में दोस्तों मछलियाँ पाई जाती थी उन मछलियों को लोगों ने खाया तो लोग तंत्रिका तंत्र से संबंधित रोग से ग्रसित हो गए। इस रोग का नाम रखा गया मीनामाता रोग। तो याद रखिएगा, पारे के कारण किस देश में रोग फैला था? जापान में। कौन सा रोग? मीनामाता। अगला दोस्तों, अब ये कचड़े की बात तो कर ली हमने, परंतु इसका निस्तारण भी तो करना होगा, इससे निपटना होगा मानव को। तो दोस्तों इसके निपटान के लिए कुछ देखिए उपाय। तेजी से बढ़ती जनसंख्या, बदलती जीवन शैली तथा प्रयोग करो और फेंको, ये नियम है ना, प्रयोग करो और फेंको। जैसे बोतल होती है दोस्तों, पानी पीजिए और फेंक दो, ये आज की दिनचर्या हो गई है। संस्कृति के आदतों के कारण अपशिष्ट दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। गाँव से लेकर नगरों तक अपशिष्ट की बढ़ती मात्रा से प्रदूषण व गंदगी जैसी समस्या हो गई है वर्तमान समय में। दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण पैराग्राफ है, फिर भी पढ़ लीजिए आप। तो दोस्तों हम मेन बिंदु पर पहुंचते हैं। कचरे के प्रबंधन हेतु फोर आर सुझाए हैं दोस्तों। ये दोस्तों फोर आर दिए गए हैं नीचे। कचरा अगर दोस्तों बढ़ रहा है तो इसका उपाय तो करना ही होगा ना। तो इस उपाय को दृष्टिगत रखते हुए हमने चार आर बनाए हुए हैं जो हम लोग अपनाएंगे, कचरे से छुटकारा पाएंगे। ये है दोस्तों फोर आर. रिफ्यूज मीन्स मना कर देना पहले तो, फिर दूसरा आर कहता है रिड्यूस, कम करिएगा। तीसरा कहता है पुनः उपयोग कीजिए, रीयूज कीजिए, और चौथा कहता है पुनः चक्रण कीजिएगा। तो चारों आर को चारों आर हैं जो फोर आर, उसको क्रम से समझते हैं अगले पेज में। पहला आर क्या कहता है दोस्तों? मना करिए। क्या करना है? मना करना है मीन्स रिफ्यूज कर देना है। रिफ्यूज कीजिए पहले तो, मना कीजिए। पॉलीथीन एवं प्लास्टिक से बनी वस्तुओं का उपयोग ना करें और दूसरों को भी इस, इसका इस्तेमाल या उपयोग करने से रोकें। अगला है दोस्तों दूसरा आर. दूसरा आर कहता था रिड्यूस, जिसे क्या करना है? कम करना है। पहले तो मना करना है रिफ्यूज, परंतु नहीं बात बनी तो फिर उसके कम कीजिएगा। विभिन्न वस्तुओं का उपयोग अपनी आवश्यकता अनुसार करें जिससे अपशिष्ट कम से कम निकले। ये दूसरा आर कहता है रिड्यूस, कम करें। क्लियर। तीसरा कहला कहता है दोस्तों रीयूज, पुनः उपयोग करें। पुनः उपयोग करें। कुछ कचरा ऐसा होता है जिसका पुनः उपयोग किया जा सकता है। इस प्रकार की चीज़ों को फेंकने के बजाय उन्हें दोबारा इस्तेमाल करने से कचरे का निपटान में मदद हो सकती है। उदाहरण के लिए हम ऐसे कागज़ को जिसके एक तरफ लिखा हो या छपा हो, पलटकर दूसरी तरफ रफ कार्य के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। बाद में उस कागज़ का थैला बनाकर उसे प्रयोग में लाया जा सकता है। इसी तरह ऐसी पेन का इस्तेमाल करें जिसमें रिफिल या स्याही डाली जा सके। तो दोस्तों ये उपाय बताए गए हैं कि पहले तो आपको मना करना है, क्या करना है? रिफ्यूज करना है, और फिर दूसरा रिड्यूस, अगर नहीं कर पाए मना तो उसे रिड्यूस कीजिए, मना कम कीजिए उपयोग में, और अगर ले भी लिया है, कम उपयोग भी कर लिया है तो फिर रिव्यू रीयूज कीजिए, पुनः उपयोग कीजिए। और बात लास्ट में बनती है रिसाइकिल।
दोस्तों चौथा आर है रिसाइकिल, पुनः चक्रण। बेकार एवं अनुपयोगी सामानों का रूप बदलकर, मीन्स रिसाइकिल कर दीजिए, रूप बदलकर उन्हें पुनः उपयोग में लाना पुनः चक्रण कहलाता है। हम अपने घरों में खराब हुए उपकरणों, वाहनों, अखबार, प्लास्टिक आदि को कबाड़ी को पुनः चक्रण के लिए दे सकते हैं दोस्तों। इस तरह फोर आर को अपनाकर बेकार एवं अनुपयोगी वस्तुओं, अपशिष्ट की मात्रा को कम करना एवं उनकी अपनी आवश्यकता के अनुरूप पुनः उपयोग बनाने की बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? निस्तारण। मीन्स अपशिष्ट तो बढ़ना ही है, ये तो तय है, कचरा तो बढ़ेगा, परंतु उसका निस्तारण करना भी हमें सीखना होगा। क्लियर? जैसा कि हम जानते हैं, अगला पैराग्राफ है, जैसा कि हम जानते हैं अपशिष्ट पदार्थ मुख्यतः ठोस, द्रव और गैस तीनों अवस्थाओं में पाए जाते हैं, अतः इनके निस्तारण की क्रिया भी भिन्न भिन्न होती है। निम्न प्रकार से किया जा सकता है, कुछ और देखिएगा उपाय। दोस्तों ये डायग्राम भी ध्यान से देखिएगा, एक बोतल ली गई है, उसमें देखिए पौधे उगाए गए हैं। ये देखिए बॉक्स बना दिया गया है पेन रखने के लिए, ये कागज़ के थैले दिए गए हैं। ये दोस्तों देखिए घास है, जो कचरा है वो जानवरों को डालना चाहिए जो जैविक होगा। क्लियर? अगला दोस्तों देखिएगा, ठोस अपशिष्ट पदार्थों का निस्तारण कैसे किया जाए। ठोस में देखिए जलाकर, पहला उपाय दिया गया है, या तो जला दें आप, जैसे अस्पतालों से निकलने वाले ठोस अपशिष्ट संक्रामक होते हैं दोस्तों, ये जो कचरा सीरेंज वगैरह निकलेगा, पट्टी वगैरह, तो दोस्तों ये कैसे होते हैं, संक्रामक होते हैं, इसलिए विशेष प्रकार की भट्टियों में जलाना चाहिए। किंतु अन्य ठोस अपशिष्ट जैसे पॉलीथीन, फसलों के डंठल, प्लास्टिक आदि को खुले स्थान पर जलाना उचित नहीं है, क्योंकि इनसे निकलने वाला धुआँ स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और वायुमंडल को भी प्रदूषित करता है। तो ध्यान से दोस्तों, जलाना भी उन्हीं चीज़ों को है जो कम हानिकारक हो। क्लियर? अगला मीन्स वायुमंडल के लिए दोस्तों कम हानिकारक हो, नहीं तो ऐसे नहीं है कि मानव के लिए हानिकारक अधिक हैं और उसे आप जला भी नहीं रहे हैं। जैसे आपका जो इलाज की हुई पट्टियाँ निकली, सीरेंज निकले, तो इन्हें जलाना ही आवश्यक है दोस्तों। अगला है दोस्तों भूमि भरण। ठोस कचरे का दोस्तों दूसरा उपाय दिया गया है, भूमि भरण में कर सकते हो आप। ठोस अपशिष्ट के निस्तारण की यह सबसे पुरानी और उपयोगी विधि है दोस्तों। इसमें बस्तियों से दूर बंजर या अनुपयोगी भूमि में अपशिष्ट को डालकर पतली तहों में फेंक दिया जाता है। गहरा गड्ढा खोदिए और मिट्टी से दबा दिया जाता है। समझ गए होंगे, गड्ढे में कूड़े का निस्तारण करना, तो ये भूमि भरण कहलाता है। ये बहुत ही पुरानी है दोस्तों, बहुत ही उपयोगी विधि है ये। अगला है, यह विधि सस्ती भी है, उपयोगी भी है, किंतु सही ढंग से अपशिष्ट का निस्तारण नहीं करने से दुर्गंध फैलती है, जिससे हमारे स्वास्थ्य को प्रतिकूल प्रभाव भी पड़ता है। दोस्तों आप मिट्टी में अगर सही से दवाई नहीं उसे तो आपकी दुर्गंध भी फैल जाती है आसपास, तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है, इसलिए बहुत सावधानी पूर्वक भूमि भरण करना चाहिए। अगला दोस्तों है कंपोस्टिंग। दोस्तों ये भी पॉइंट देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कंपोस्टिंग क्या है?
जैविक कचरा जैसे फलों, सब्जियों के छिलके, जानवरों के मलमूत्र, सूखी पत्तियाँ, डालियाँ आदि को गड्ढे में दबाकर मिट्टी से ढक दिया जाता है। ये अपशिष्ट दो तीन माह में गलकर जैविक खाद में बदल जाते हैं दोस्तों। इस प्रक्रिया को कंपोस्टिंग कहा जाता है। इस तरह से बनी खाद का उपयोग बगीचे एवं खेतों में कर सकते हैं। कंपोस्टिंग जैविक कचरे का पुनः चक्रण करने का सबसे अच्छा तरीका है दोस्तों। जो जैविक कचरा है उसका सबसे अच्छा तरीका है, आप उसे रिसाइकिल कर सकते हैं किसमें? कंपोस्ट खाद में। वो बहुत ही उपयोगी दोस्तों, बहुत ही एक लाभकारी खाद होती है। इससे हमें दो फायदे हैं दोस्तों। क्या? पहला है, पहला हमें जैविक खाद प्राप्त होगी, दूसरा कचरे का निपटान भी हो जाएगा। क्लियर दोस्तों? अगला अगला पैराग्राफ देखिए जो हेडलाइट किया गया है एससीईआरटी के द्वारा, इसे जानिए। अजैविक ठोस कचरा जैसे प्लास्टिक, कांच, धातुओं के टूटे सामान, खराब इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का निपटान कबाड़ी को पुनः चक्रण के लिए दे दिया जाए तो सबसे अच्छा उपाय हो सकता है दोस्तों। वो बेचेगा और उसका पुनः साइकिल में आ जाएँगे। क्लियर? अगला देखिएगा, ये देखिए आपने स्टेशन या कहीं ना कहीं ये देखे होंगे, हरे कलर का डब्बा और एक नीले कलर का। देखते हैं ये क्या है। वैसे समझ गए होंगे, फिर भी आप देखिएगा। आपने देखा होगा सार्वजनिक स्थान, पार्क, स्टेशन, बाजार स्थल, पर्यटन स्थल पर दो रंग के कूड़ेदान हरे और नीले रखे रहते हैं। जैविक और अजैविक कचरे, ये ध्यान देने वाली बात है दोस्तों। जैविक और अजैविक कचरे का निस्तारण अलग-अलग करने के लिए ये व्यवस्था की गई है। हरे कूड़ेदान में जैविक कचरा मीन्स गीला कचरा, गलने वाला जो रिसाइके रिसाइकेबल है। नीले कूड़ेदान में अजैविक कचरा जो ना गलने वाला मीन्स सूखा कचरा है वो डाला जाएगा। आप अपने घर और विद्यालय में दो कूड़ेदान रखने रखकर गलने और ना गलने वाले कचरे को अलग अलग निस्तारण कर उपयुक्त तरीके से पुनः चक्रित कर सकते हैं। अस्पतालों से निकलने वाला चिकित्सीय अपशिष्ट लाल रंग के कूड़ेदान में एकत्रित किया जाता है। दोस्तों ये ध्यान से रखिएगा नोट, क्योंकि ये आपको ओरली याद है। हरा कचरा जो गीला होगा या गलने वाला कचरा होगा वो हरे कलर के बॉक्स में, नीले वाले में सूखा कचरा। जबकि देखिएगा अस्पतालों में जो चिकित्सा से निकलने वाला अपशिष्ट है वो किस में डाला जाता है? जो दोस्तों लाल रंग के कूड़ेदान में डाला जाता है। इसे नोट कीजिएगा। अगला पैराग्राफ देखते हैं, द्रव अपशिष्ट का निस्तारण कैसे किया जाए। दोस्तों जो द्रव है आपका लिक्विड फॉर्म में है, उसका कैसे करेंगे? द्रव अपशिष्ट को उपचारित करने के पश्चात ही जल स्रोतों में मिलाना चाहिए चाहिए अन्यथा जल संक्रमित हो जाता है तथा पीने व अन्य कार्यों के योग्य नहीं रहता। शहरी इलाकों में सीवेज सिस्टम से गंदे पानी का निकास होता है, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में खुली नालियों से पानी का निकास होता है। शहरों में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट एसटीपी होता है।
जहाँ शहर के गंदे जल को उपचारित किया जाता है। ग्रामीण क्षेत्रों में अपशिष्ट जल के निकास स्थान पर सोक पिट बनाकर जल को उपचारित किया जाता है और पुनः उपयोगी बनाया जाता है। दोस्तों आप लोगों ने सुना होगा जो आपका स्वच्छता मिशन चल रहा है उसमें जो बाथरूम बनाए जाते हैं वो क्या होते हैं, सोक पिट, सोक पिट युक्त होते हैं दोस्तों, जिससे वो पानी जाता है और मिट्टी में पुनः चक्रित होता रहता है। क्लियर दोस्तों। अगला है, ध्यान से देखिएगा, घर से कुछ दूर गहरा गड्ढा खोदें, उसकी सतह में ईंट पत्थर के टुकड़े डालें, खपरेल की टूटन डालकर बालू की परत बिछा दें, गड्ढे को ऊपर से ढक दें। इस प्रकार आपका सोक पिट तैयार हो जाएगा। ऊपर से कभी-कभी चूना छिड़कें। ऊपर से क्या छिड़कना है दोस्तों, चूना। नाली द्वारा पानी बहने के स्थान को सोक पिट से जोड़ दें तो दोस्तों वहाँ पर पानी पहुंचेगा और वो छन छन के आपके भूगर्भ में पहुँचता रहेगा, वो साफ और शुद्ध पानी होगा। क्लियर। आप देखते हैं गैसीय अपशिष्ट के बारे में। गैसीय अपशिष्ट को कैसे निस्तारण किया जाएगा। गैसीय अपशिष्ट ईंट भट्टों, उद्योग चिमनियों को ऊँचा करके उनमें धूम्र अवक्षेपक, ये दोस्तों पॉइंट महत्वपूर्ण है, क्या लगाना होगा, जो चिमनियां हैं उन्हें ऊँचा बनाएँ और उसमें धूम्र अवक्षेपक लगाकर गैसीय अपशिष्ट का उचित निस्तारण करें, जिससे आपका वायुमंडल में जो हानिकारक गैसें हैं वो ना पहुँच पाएँ और बस्तियों में ना पहुँचे, क्योंकि ऊंचाई अधिक होगी तो सीधे आसमान में जाएगा। इसी तरह बायोगैस का उपयोग करके घरेलू ईंधन के रूप में जो लकड़ी, कोयला आदि का भोजन बनाने में स्थान है दोस्तों, उसको गैस चूल्हे में बदल सकते हैं एलपीजी में। एलपीजी का प्रयोग करें और गैसीय अपशिष्ट की मात्रा को कम किया जा सकता है, जैसा कि दोस्तों मोदी गवर्नमेंट ने किया है, निःशुल्क आपके कनेक्शन दिए हैं गैस कनेक्शन, तो उसको कहीं ना कहीं वो गैसीय अपशिष्ट का निस्तारण है। अगला है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, कुछ पैराग्राफ और रह गए हैं। अपशिष्ट निस्तारण हेतु सरकारी प्रयास, कुछ दोस्तों योजनाएँ सरकार की ओर से चलाई जा रही हैं। सामुदायिक स्वच्छता बनाए रखने एवं अपशिष्ट पदार्थों को उचित निस्तारण के लिए विभिन्न इकाइयों द्वारा विविध प्रकार के कार्यक्रम अभियान चलाए जा रहे हैं। इनके बारे में जानकारी रखना तथा इन जानकारियों का भरपूर लाभ उठाना चाहिए। कौन सी योजनाएँ हैं दोस्तों, देखिएगा किस स्तर पर चलाई जा रही हैं। ग्राम पंचायत स्तर पर जल निकास हेतु नालियों के निर्माण एवं उनकी नियमित सफाई करना होना चाहिए। सार्वजनिक कूड़ा घरों में और घूर या गड्ढों का निर्माण होना चाहिए, कूड़ा घरों का होना चाहिए निर्माण। और दोस्तों जो गड्ढे बनाए जाने चाहिए वहाँ पर आपका कूड़ा अलग अलग टाइप से, जैविक अलग और ठोस अलग, जो आपका रिसाइकेबल है वो अलग डालना चाहिए, तो ऐसे गड्ढों का निर्माण होना चाहिए। कुओं तथा तालाबों की नियमित सफाई, उनमें ब्लीचिंग पाउडर का छिड़काव होना चाहिए। सार्वजनिक शौचालय का निर्माण होना चाहिए। पर्यावरणीय स्वच्छता के लिए जन जागरण अभियान चलाना, ये दोस्तों ग्राम पंचायत स्तर पर कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। क्षेत्र पंचायत पर देखिएगा, नालों नालियों का निर्माण एवं रखरखाव, जो दोस्तों नालियाँ ढकी जाती हैं उनकी बात कर रहा है। सार्वजनिक शौचालयों, कूड़ा घरों का निर्माण एवं उनका रखरखाव होना चाहिए। ये दोस्तों बहुत ही नॉर्मल से हैं, तो दोस्तों इनको थोड़ा सा देख लीजिएगा, इसमें समय मत गंवाएं। अब पर्यावरण को प्रदूषित करने वाले कारकों की पहचान करते हुए उनके निवारण के बारे में समुचित उपाय करना हम सभी का दायित्व है दोस्तों। जो आपके मूल कर्तव्य हैं उसमें भी ये पर्यावरण की सुरक्षा करना हमारा कर्तव्य बताया गया है। हम सभी को मिला मिलजुल कर प्रयास पर्यावरणीय संतुलन बनाए रखने के लिए आवश्यक है दोस्तों, इसलिए करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये दोस्तों प्रश्न दिए गए थे, देखिएगा कुछ महत्वपूर्ण आपका आ, सही गलत दिए गए हैं। उद्योगों से विभिन्न प्रकार के अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं, सही है बिल्कुल, क्योंकि उद्योगों से विभिन्न प्रकार के आपके अपशिष्ट निकले हैं। अपशिष्ट पदार्थों को हमारा पर्यावरण दूषित होता है, हाँ बिल्कुल सही है, होता है। अपशिष्ट पदार्थ ठोस द्रव गैस के रूप में होते हैं, राइट, बिल्कुल सही कह रहा है दोस्तों। घरेलू कूड़े कचरे का निस्तारण आज प्रदूषण की समस्या नहीं है दोस्तों, ये गलत है, क्योंकि आज भी आपका घरेलू जो कूड़ा कचरा है वो प्रदूषण की समस्या है। अगला है दोस्तों, प्लास्टिक एवं पॉलीथीन आसानी से सड़ती है, ये भी दोस्तों गलत है, क्योंकि आसानी से नहीं सड़ती है। दोस्तों ये मिलान भी मिला लीजिए, क्योंकि आपका अब ज़्यादा वीडियो लंबा बन रहा है इसलिए हम इस पर बात नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों आपका ये पीडीएफ आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं ये पूरा पार्ट। दोस्तों कल मैं लेकर हाजिर रहूँगा फिर से दोस्तों जल के बारे में। दो दोस्तों SCERT बुक है, उसमें जल के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण विवरण दिया गया है, तो कल फिर से देखना मत भूलिएगा। और दोस्तों तीसरा पार्ट आपने अच्छे से पढ़ लिया है, एक दो तीन हो चुके हैं दोस्तों। अगर पहली बार आए थे चैनल पर तो ये वीडियो भी जा कर के आप देख लीजिएगा। क्लियर मित्रों, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो आपका आज का मैं समाप्त कर रहा हूँ, कल फिर लेकर हाजिर रहूँगा। Thanks for watching video. जय हिंद, जय भारत मित्रों।